अब चलते हैं हम विद्धेश्वर सहिता के दूसरे अध्याई की तरफ सिव पुरान का परिचय और महिमा सूद जी कहते हैं साधु महात्माओ आपने बहुत अच्छी बात पूछी है यह प्रश्ण तीनों लोकों का हित करने वाला है आप लोगों के इस नेह पूर्ण अनुग्रह पर गुरुदेव व्यास का इसमरण कर में समस्त पाप राश्यों से उद्दार करने वाले सिव पुरान की अमरित कथा का वर्णन कर रहा हूं यह वेदान्त का सार सरवश्व है यही परलोक में परमार्थ देने वाला है तथा दुष्टों का विनास करने वाला है इसमें भगवान सिव के उत्तम यसका वर्णन है धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, आदि, पुरुसार्थों को देने वाला है पुरान अपने प्रभाव की दृष्टी से व्रिद्धी तथा विस्तार को प्राप्त हो रहा है सिव पुरान के अध्यन से कल्यूग के सभी पापों में लिप्त जीव उत्तमगती को प्राप्त होंगे इसके उद्य से ही कल्यूग का उत्पात सांत हो जाएगा सिव पुरान को वेट तुल्यमाना जाएगा इसका प्रवचन सरप्रथम भगवान सिर्व नहीं किया था। इस पुरान के बारह खंडिया भेद हैं। सहिता में दस हजार इस लोग हैं। 12,000 इस लोग हैं। मूल सिव पुरान में कुल 1,000,000 इस लोग हैं। परन्तु व्यास जी ने इसे 24,000 इस लोगों में संग्छिप्त कर दिया। पुरानों की क्रम संख्या में सिव पुरान का चोथा इस्थान है। इसमें साथ सहिताये हैं। पूरु काल में भगवान सिव ने 100 करोड इस लोगों का पुरान ग्रंत ग्रंतित किया था। स्रिष्टि के आरंब से निर्मित योह पुरान साहित्य अधिक विस्त्रित था। द्वापर युग में द्वैपायान आदी महारिशियों ने पुरान को 18 भागों में विभाजित कर 4 लाख इस लोगों में इसको संखिप्त कर दिया। इसके उपरान व्यास जी ने 24,000 इस लोगों में इसका प्रतिपादन किया। योह साथ सहिताओं वाला सिव पुरान वेद के समान प्रमानिक तथा उत्तम गति को प्रदान करने वाला है। इस निर्मल सिव पुरान की रचना भगवान सिव द्वारा की गई है। तथा इसको संखेत में संकलित करने का स्रे व्यास जी को जाता है। सिव पुरान सभी जीवों का कल्यान करने वाला सभी पापों का नास करने वाला है। सत्पुरुसों को कल्यान प्रदान करने वाला है योह तुलना रहित है तथा इसमें वेत प्रतिपादित अद्वैत ज्यान तथा निश्कपट धर्म का प्रतिपादन है सिव पुराण स्रेष्ट मंत्र समूहों का संकलन है तथा यही सबी के लिए सिव धाम की प्राप्ति का साधन है समस्त पुराणों में सर्व स्रेष्ट सिव पुराण इर्शा रहित अंतकरन वाले विद्वानों के लिए जानने की वस्तु है इसमें परमात्मा का गान किया गया है इस अमरित मई सिर्व पुरान को आदर से पढ़ने और सुनने वाला मनुश्य भगवान सिर्व का प्रिय होकर परमगती को प्राप्थ होता है